Hello friend, this is Paritosh. आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वॉलेटिलिटी कॉन्ट्रैक्शन पैटर्न के बारे में, वी सी पी पैटर्न के बारे में। काफ़ी पॉपुलर कॉन्सेप्ट है ये, और mark minervini जो कि काफ़ी बड़े ट्रेडर है यू एस के, जो कि कैश ट्रेड्स ज़्यादा करते हैं, फ्यूचर एंड ऑप्शंस में ट्रेड नहीं करते, उन्होंने इस सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया था। mark minervini के कुछ और सिस्टम्स के बारे में मैंने रिसेंटली लास्ट दो वीडियोस बनाई भी थी, उसका भी वीडियो में नीचे लिंक दे दूँ, आप उसको भी रेफर कर सकते हो। तो वी सी पी पैटर्न है क्या, इसको कैसे ट्रेड करना है, आ, इन, उनकी खुद की बुक में भी इसके बारे में मेंशन है, trading like a pro champion, और इसके क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है जो आपको ध्यान रखने हैं। अगर ये ट्रेड्स निकलती है आपके पास, अगर आप ये पैटर्न लुक आउट कर पाते हो तो काफ़ी अच्छे प्रॉफिट्स कमा सकते हो आप। इसकी जो प्रोबेबिलिटी है वो काफ़ी अच्छी प्रोबेबिलिटी है। मैं कुछ चार्ट्स भी दिखाऊंगा आपको जो मैंने अभी रिसेंटली कुछ ट्रेड्स लिए थे और कुछ ट्रेड्स मैंने डिस्कस करे थे। Stock Market में होता क्या है कि जब आपका स्टॉक एक ट्रेंड में है, उसके बाद एक्यूमुलेशन फेज पे स्टॉक कई बार आपके वॉलेटिलिटी कॉन्ट्रैक्शन पैटर्न में चला जाता है, यानी higher highs and higher lows बनाने लगता है, लेकिन एक असेंडिंग टाइप ऑफ पैटर्न आपका बनता है। मैं चार्ट में आपको दिखाऊंगा। और जैसे जैसे बेसिकली आपकी सप्लाई एग्जॉस्ट होती चली जाती है, जो भी डिमांड होती है वो सप्लाई को एग्जॉस्ट कर लेती है। एक टाइम आता है कि आपका उस कॉन्ट्रैक्शन पे एक्सपेंशन हो जाता है। वॉलेटिलिटी जो भी कॉन्ट्रैक्शन हुई है, जो भी आपका स्क्वीज बना है पैटर्न पे, वो एकदम से एक्सपेंशन यानी ब्रेकआउट हो जाता है। तो हमको ऐसे ही पैटर्न देखने हैं। इसकी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स है जो आपको ध्यान रखने हैं। सबसे पहला, जिस स्टॉक पे आप स्टडी कर रहे हो वो स्टॉक अप ट्रेंड में होना चाहिए कुछ वीक पहले। ऐसा नहीं कि वो डाउन साइड में था, नहीं, वो स्टॉक कुछ समय पहले, कुछ वीक पहले अप ट्रेंड में होना चाहिए। वी सी पी पैटर्न को जज करने के लिए, स्टडी करने के लिए हम लेफ्ट से राइट इसको स्टडी करेंगे। लेफ्ट में कॉन्ट्रैक्शन बड़ा होगा, उसके बाद जो नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्शन बनेगा वो पहले वाले से छोटा होगा, और तीसरा जो बनेगा वो उससे छोटा होगा। तो वी सी पी पैटर्न में आपका जो सेकंड कॉन्ट्रैक्शन होगा वो पहले वाले कॉन्ट्रैक्शन से कम होगा। वी सी पी पैटर्न में कम से कम दो कॉन्ट्रैक्शन होने चाहिए और तीसरे पे या दूसरे कॉन्ट्रैक्शन के बाद ब्रेकआउट होना चाहिए। जब वी सी पी पैटर्न आप देख रहे हो, कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, तो साथ में आपका वॉल्यूम भी रिड्यूस होना चाहिए। जितना कम वॉल्यूम होगा, ड्राई वॉल्यूम होगा, उतना बेटर है। क्यों? क्योंकि जब आपकी सप्लाई एग्जॉस्ट सप्लाई डिमांड जो है आपकी सप्लाई को एग्जॉस्ट कर लेती है और डिमांड स्टॉक में बनी रहती है, कॉन्ट्रैक्शन थोड़ा थोड़ा कम होता चला जाता है, तो सडनली डिमांड आती है और जिसकी वजह से स्टॉक में सडन मूवमेंट देखने को मिलता है, जो मैं अभी अभी चार्ट पे दिखाऊंगा आपको। तो ये दो पैटर्न, दो चीजें हैं जो आपको ध्यान रखनी है मेन। सबसे पहला, स्टॉक अप ट्रेंड में होना चाहिए वॉलेटिलिटी कॉन्ट्रैक्शन में। दूसरा, जो आपका कॉन्ट्रैक्शन है वो पहले वाले कॉन्ट्रैक्शन से कम होना चाहिए या बराबर भी हो सकता है, लेकिन उससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। तीसरा, वॉलेटिलिटी कॉन्ट्रैक्शन के साथ में आपका वॉल्यूम भी रिडक्शन होना चाहिए, वॉल्यूम में भी गिरावट होनी चाहिए, वॉल्यूम जितना कम हो उतना बेटर है। एंड जब आपका ब्रेकआउट हो रहा है वॉलेटिलिटी कॉन्ट्रैक्शन में तो आपने वॉल्यूम के सपोर्ट के साथ में ट्रेड लेना है। अभी हम ट्रेडिंग व्यू पे जा रहे हैं, लेकिन मेरे पास जो है वो धन का अकाउंट है, धन का डीमैट अकाउंट है। और धन डीमैट अकाउंट में सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि जब आप धन ऐप धन का बेसिकली ट्रेडिंग व्यू से इंटीग्रेशन है, तो ट्रेडिंग व्यू का जो प्रीमियम वर्जन है जिसके लिए आपने पैंतालीस मिनट पचहत्तर मिनट्स उनके प्रीमियम चार्ट्स पे, और इवन उसके अलावा आप अनलिमिटेड इंडिकेटर्स यूज कर सकते हो, अनलिमिटेड वॉच लिस्ट यूज कर सकते हो, कोई रेस्ट्रिक्शंस नहीं है, वो आपको ट्रेडिंग व्यू में प्रीमियम वर्जन में मिलता है। अगर आप प्रीमियम वर्जन लेते हो डायरेक्टली तो आपको ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ के करीब का पड़ता है, लेकिन जो मेरा धन ऐप में धन में अकाउंट है और इनका कोलैबोरेशन है ट्रेडिंग व्यू के साथ में, तो इसलिए मुझे फ्री में मिल रहा है, तो आपका पैसा भी सेव होता है। धन में बेसिकली आपको अकाउंट ओपनिंग कोई चार्जेस लगते नहीं है, और इंट्राडे, क्योंकि हम यहाँ पे आज वॉलेटिलिटी कॉन्ट्रैक्शन पैटर्न की बात कर रहे हैं जो कि कैश ट्रेड है, आपके स्विंग ट्रेड के लिए यूज़ करनी है, तो डिलीवरी में आपको कोई चार्जेस लगेगा नहीं। इंट्राडे पे ट्वेंटी रुपीज़ के करीब का लगता है, वो बाकी अलग अब जितने भी डिस्काउंट ब्रोकिंग प्लेटफॉर्म है वहाँ पे भी लगता है। अकाउंट ओपनिंग कोई चार्जेस नहीं है। सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि ट्रेडिंग व्यू आपको यहाँ पे जो प्रीमियम वर्जन है वो फ्री में मिलता है। प्लस यहीं ट्रेडिंग व्यू पे आप अगर चार्ट यूज़ करते हो, चार्टिंग सॉफ्टवेयर यूज़ करते हो, तो यहाँ से आप अपनी ट्रेड्स भी एग्जीक्यूट कर सकते हो। आप यहाँ पे डायरेक्टली ट्रेड लगा सकते हो, जब भी वो ब्रेकआउट होता होगा तो उस हिसाब से आपका ट्रेड एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो आपको ये बेनिफिट मिल जाता है प्रीमियम वर्जन पे। काफ़ी सारे बेनिफिट्स है आपको, वो आप देख सकते हो, इनकी वेबसाइट पे जाके रेफर कर सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में है। अगर आप हमारी रेफरल लिंक के साथ में डीमैट अकाउंट ओपन करते हो धन में, तो हम आपको जो हमारा पेड इनकम पेड का paid passive income club community है, जो कि हम वहाँ पे एल्गोरिथम ट्रेड सजेशन करते हो, लाइव सेशंस रहते हैं, वो आपको उसका बेनिफिट मिलेगा। आपको जस्ट अपनी क्लाइंट आईडी हमारी मेल आईडी पे शेयर करनी पड़ेगी, हम आपको अपने paid passive income club community में ऐड कर लेंगे। तो हम समझते हैं, जैसे कि मेरे पास अभी मैं ट्रेडिंग व्यू जो उनका अकाउंट है जो मुझे मिल रहा है, जो इंटीग्रेटेड धन में, वही मैंने ओपन किया हुआ है। तो मैं आपको ट्रेड दिखाना चाहूँगा, थोड़ा आपको ज़्यादा क्लैरिटी होगी कि आपको वी सी पी पैटर्न कैसे देखना है। तो सबसे पहले आपने कुछ कंडीशंस है, लाइक जैसे मैंने पहले इंडिकेटर लगाना है मेरे को, पहले मैं वॉल्यूम का इंडिकेटर यूज लगा लेता हूँ यहाँ पे। अच्छा, ये मैं वीकली चार्ट्स में बना रहा हूँ, ठीक है। आप ये देखोगे ये रिसेंट ट्रेड मैंने ली भी थी, ये मैंने पैसिव इनकम क्लब कम्युनिटी में भी डाली थी। आप यहाँ पे देखिए, ये मैंने हैकानासी चार्ट यूज कर रहा हूँ। एक आपका कॉन्ट्रेक्शन होगा ये, दूसरा कॉन्ट्रैक्शन आपका हो गया ये, और तीसरा कॉन्ट्रैक्शन हो गया आपका ये। पहला this is the low point, this is the higher highs, ये एक इसका रेजिस्टेंस हो गया। आपका जो दूसरा लो बना है वो आपके पहले वाले लो से कम बना है। मतलब अगर आप थोड़ा सा स्टडी करोगे तो आप देखोगे कुछ इस तरीके का चार्ट बन रहा है, मतलब इस तरीके का कुछ चार्ट बन रहा है। जब आपका ये वाला लाइन ब्रेकआउट होगा वॉल्यूम के साथ में, आपने ट्रेड लेना है, काफ़ी अच्छे रिटर्न्स कम सक, कमा सकते हो। हमने इसमें चालीस पचास परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न्स कमाया था। ये बेसिकली मैंने ट्रेड अपने टेलीग्राम ग्रुप पे भी डाली थी और हमारा जो पैसिव इनकम क्लब कम्युनिटी है और जो भी हम शेयर करते हैं। तो पहला जो आपका कॉन्ट्रैक्शन है, यानी इस हाई पॉइंट से लो पॉइंट, दूसरा जो कॉन्ट्रैक्शन है वो पहले वाले कॉन्ट्रैक्शन से कम बना है, तीसरा वाला जो कॉन्ट्रैक्शन है, इवन ये कोई ज़रूरी नहीं है कि दूसरा आपका तीसरा हो, मिनिमम आपके दो कॉन्ट्रैक्शन होने चाहिए। जैसे पहला कॉन्ट्रैक्शन ये हो गया, दूसरा कॉन्ट्रैक्शन इनमें सबसे जो कम है वो ये हो गया, उसके बाद एक पाइवट लाइन पे जाके ये ब्रेकआउट हुआ है, वो भी बुलिश हैकनासी के साथ में वॉल्यूम्स भी बिल्डअप हुआ है। और जो मैंने आपको बताया कि आपका जो वॉल्यूम्स है वो ड्राई वॉल्यूम्स होने चाहिए जब कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। तो यहाँ पे आप नोट करोगे तो हमारा कुछ वॉल्यूम्स इस तरीके से, और यहाँ पे काफ़ी कम वॉल्यूम्स हुए। उसके बाद अगर यहाँ भी नोटिस करोगे तो यहाँ से हमारे जो वॉल्यूम्स है वो भी काफ़ी कम वॉल्यूम्स बने, वॉल्यूम कॉन्ट्रैक्शन हुआ। उसके बाद जो ब्रेकआउट हुआ है वहाँ से काफ़ी अच्छा ट्रेड निकल के आया, अट्ठानवे रुपीज़ तक के करीब का ये स्टॉक पहुंचा था। तो एक थी आर्चिड प्लाई, दूसरा मैं एक और स्टॉक दिखाना चाहता हूँ, जी सी, ये भी एक ट्रेड था जो वॉलेटिलिटी कॉन्ट्रैक्शन में रिसेंट आया था। यहाँ पे भी एक चीज नोट करिए आप, जब ये ब्रेकआउट हुआ था, जब ये एक्सपेंशन हुआ था, उससे पहले क्या पैटर्न था। उससे पहले अगर आप नोटिस करोगे, ये पहला आपका वॉलेटिलिटी एक कॉन्ट्रैक्शन, then दूसरा फिर ये कॉन्ट्रैक्शन जो पहले वाले से कम था, एक रेजिस्टेंस लाइन पर ये स्टॉक ट्रेड हो रहा था। वंस ये वाला जो ब्रेकआउट हुआ है बुलिश हैकानासी के साथ में वॉल्यूम को सपोर्ट मिला है, तो एक सडन मूवमेंट देखने को मिला। ये वाला जो मूवमेंट है, हम इसको वीकली बेसिस पे दिख रहे हैं, वीकली पैटर्न्स पे देख रहे हैं, तो आप इसको डेली में भी यूज कर सकते हो, लेकिन मेरा सजेशन है आप इसे वीकली बेसिस पे यूज करो। जितना ज़्यादा कॉन्ट्रैक्शन, जितना लॉन्ग टर्म रहता है उतना बेनिफिट रहता है। एक चीज़ ध्यान रखनी है, स्टॉक उससे पहले अप ट्रेंड में होना चाहिए। आर्चिड प्लाई भी अप ट्रेंड में था, ये भी आपका अप ट्रेंड में था। तो स्टॉक पहले एक ट्रेंड में रहता है, थोड़ा सा कंसोलिडेट करता है, फिर then accumulation phase आता है, then suddenly जब सप्लाई आपकी एग्जॉस्ट हो जाती है, यूटिलाइज हो जाती है, तो आप तो उस स्टॉक में एक सडन मूवमेंट देखने को मिलता है। सिमिलरली जी एन एफ सी में भी यही हुआ। इसके अलावा अदानी पावर, अदानी पावर में तो बहुत ही ज़्यादा क्लियर था ये स्टॉक, बेसिकली आपका वॉलेटिलिटी कॉन्ट्रैक्शन पैटर्न। यहाँ पे भी नोटिस करोगे जो ये मूवमेंट हुआ है। अच्छा, वॉलेटिलिटी कॉन्ट्रैक्शन पैटर्न में कम से कम दो कॉन्ट्रैक्शन होने चाहिए, एक ऐसा दूसरा से छोटा होगा, तीसरा भी हो सकता है, चौथा भी हो सकता है, लेकिन कम से कम दो कॉन्ट्रैक्शन होने चाहिए। आपकी वॉल्यूम ड्राई होनी चाहिए, रेजिस्टेंस एक लाइन पे होना चाहिए और आपके हायर हाइस और हायर लोस आपके कंसिस्टेंटली बनने चाहिए। मतलब जो दूसरा लो पॉइंट बनेगा कॉन्ट्रैक्शन का वो आपके पहले हायर लो से कम होना चाहिए, पहले कॉन्ट्रैक्शन से कम होना चाहिए। और अगर ये पहला कॉन्ट्रैक्शन आपका पच्चीस परसेंट के पास में है, पच्चीस परसेंट की रेंज में, जितना कम हो उतना बेटर है, लेकिन पच्चीस परसेंट की रेंज में कम से कम होना चाहिए। ज़्यादा होगा तो कई बार ये ट्रेड ऐसा नहीं है कि हंड्रेड परसेंट काम करेगी, कई बार फेल भी हो सकती है, लेकिन इसकी प्रोबेबिलिटी बहुत अच्छी है। अगर आप बाकी अपने सिस्टम्स के साथ में जो भी यूज़ कर रहे हो उसके साथ में यूज़ कर रहे हो, आपको ये पैटर्न देखने को मिलता है, तो वो काफ़ी अच्छी ट्रेड्स, काफ़ी मुनाफे की ट्रेड आपके लिए हो सकती है। अब लाइक जैसे अदानी पावर की बात कर रहे हैं हम, तो अदानी पावर में भी आप देखोगे तो ये कुछ इस तरीके से था, पहला कॉन्ट्रैक्शन, दूसरा कॉन्ट्रैक्शन और ये तीसरा कॉन्ट्रैक्शन। उसके बाद जब ये ब्रेकआउट हुआ और वॉल्यूम के साथ में, उससे पहले आप देखोगे तो यहां से वॉल्यूम पूरा ड्राई वॉल्यूम्स था, ये सारा का सारा पूरा का पूरा ड्राई वॉल्यूम्स था। एंड then उसके बाद जब ये ब्रेकआउट हुआ वॉल्यूम्स के साथ में कॉन्ट्रैक्शन स्क्वीज एक्सपेंशन हुआ, तो आपको ये मूवमेंट देखने को मिला, ये वाला मूवमेंट आपको देखने को मिला। इसी तरीके से अदानी ट्रांसमिशन का भी देख सकते हो, काफ़ी सारे चार्ट्स है, मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप में भी डालता रहता हूँ, तो आप अगर ज्वाइन नहीं किया हुआ हमारा जो ट्रेडिंग हमारा जो टेलीग्राम पे ग्रुप है तो उसको रेफर कर सकते हो, वहाँ पे भी हम काफ़ी सारी चीज़ें लोगों के साथ शेयर करते हैं, आपके लिए काफ़ी यूज़फुल हो सकती है। यहाँ पे भी देखोगे तो सिमिलरली आपका कुछ इसी तरीके का वॉलेटिलिटी कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। आप देखोगे पहला, दूसरा एंड तीसरा, ये जो पहला बना है दूसरा से छोटा बना है, तीसरा इससे छोटा बना है। एंड then जब ये सडनली आपका वॉलेटिलिटी कॉन्ट्रैक्शन ब्रेकआउट हुआ, आप उसके बाद पहले वॉल्यूम्स भी देखोगे तो वॉल्यूम ड्राई थे, जब ये बुलिश हैकानासी बनी, वॉल्यूम ज़्यादा बना, तो आपको ये अच्छा खासा एक कुछ वीक्स का मूवमेंट मिला। हम टाटा कॉफ़ी का अभी का रिसेंटली चार्ट देखते हैं, वहाँ पे ये पैटर्न एक्चुअली अभी बन रहा है, आपको अभी फ्यूचर के लिए मैं बता रहा हूँ।
ये स्टॉक पहले आप देखोगे कुछ टाइम तक, कुछ टाइम के काफ़ी टाइम तक अप ट्रेंड में था। उसके बाद यहाँ पे भी आपको कुछ चीज़ नोटिस करनी है। आप देखोगे अगर काउंट मतलब इसमें ट्रेडिंग व्यू में आपके काफ़ी सारे ऑप्शन है, प्राइस रेंज चेक कर सकते हो। पहला कॉन्ट्रैक्शन, दूसरा कॉन्ट्रैक्शन और तीसरा कॉन्ट्रैक्शन, एंड आपकी ये जो वाली लाइन है, ट्रेंड लाइन है, इसको ब्रेकआउट हुआ है वॉल्यूम्स के साथ में। उससे पहले ड्राई वॉल्यूम्स थी, आप देखोगे तो ये वॉल्यूम्स भी ड्राई वॉल्यूम्स थी। तो इस स्टॉक को भी आप आगे फ्यूचर के लिए देख सकते हो। ये ध्यान रखना, मैं इंट्राडे के बेसिस पे बिल्कुल भी नहीं बता रहा हूँ। अगर आप एक स्विंग ट्रेडर हो, पोजिशनल ट्रेडर हो, तो आपके लिए काफ़ी यूज हो सकता है। वोलेटिलिटी कॉन्ट्रैक्शन का तीन कैरेक्टरिस्टिक्स है जो आपको ध्यान रखनी है। पहला, स्टॉक अप ट्रेंड में होना चाहिए पहले, जब स्टॉक एक्यूमुलेशन फेस में आता है। पहला कॉन्ट्रैक्शन बड़ा कॉन्ट्रैक्शन होगा, जैसे यहाँ पे पहला कॉन्ट्रैक्शन बड़ा था या हमने अभी रिसेंटली आर्चिड प्लाई में देखा। दूसरा कॉन्ट्रैक्शन पहले वाले कॉन्ट्रैक्शन से कम होना चाहिए, और अगर तीसरा भी कॉन्ट्रैक्शन होता है या चौथा कॉन्ट्रैक्शन होता है वो उससे पहले वाले कॉन्ट्रैक्शन से कम होना चाहिए। बेसिकली आप लोगों ने ट्रायंगल पैटर्न भी सुना होगा। ट्रायंगल पैटर्न भी कुछ इस तरीके से ही बनता है। ट्रायंगल पैटर्न में भी आपका पहले ट्रायंगल पैटर्न के बेसिस पे ही ये डिजाइन हुआ है। ट्रायंगल पैटर्न इसी के बेसिस पे वॉलेटिलिटी कॉन्ट्रैक्शन से ही डिजाइन हुआ है। पहला आपका इस तरीके से बनता है, दूसरा आपका कॉन्ट्रैक्शन फिर इसलिए तरीके से बनता है, तीसरा फिर ऐसे बनता है, चौथा भी बन सकता है। Then जब ये आपका ब्रेकआउट होता है वॉल्यूम के साथ में, ठीक है, तो आपने ट्रेड करना है, आपने ये ट्रेड लेना चाहिए, अच्छा ट्रेड हो सकता है। यहाँ पे वॉल्यूम आपके ड्राई होने चाहिए। आप जैसे देखेंगे ट्रायंगल पैटर्न भी कुछ इस तरीके का ही होता है। पहला आपका कॉन्ट्रैक्शन बड़ा होता है, दूसरा इससे छोटा होगा, तीसरा इससे छोटा होगा, यानी आपकी जो प्राइसेस है वो कॉन्ट्रैक्ट होती चली जाती है, स्क्वीज होती चली जाती है। और जब आपकी सप्लाई कम, सप्लाई बिल्कुल पूरी तरीके से एग्जॉस्ट हो जाती है और वहां पे डिमांड बनी हुई है, यानी बायर्स स्टॉक को गिरने नहीं दे रहे, तो सडन एक जंप आता है, जो हमने अभी रिसेंटली कुछ स्टॉक्स जो हमने अभी स्टडी करे उनमें देखा। तो आज के लिए इतना ही था। नेक्स्ट टाइम अगर आप पोजिशनल ट्रेड ले रहे हो, स्विंग ट्रेड ले रहे हो, पहले देखिए रिलेटिव स्ट्रेंथ, बुलिश हैकानासी बन रही है नहीं बन रही है, जो हमने आर एस एल अपनी लास्ट वीडियो में समझाया। प्लस आप देखिए कि अगर वॉलेटिलिटी कॉन्ट्रैक्शन पैटर्न देखने को मिलता है तो वो ट्रेड काफी अच्छी प्रोबेबल ट्रेड हो सकती है। जैसे हमने अभी आर्चिड प्लाई में ट्रेड लिया था, हमने कम से कम उसमें फिफ्टी परसेंट सिक्सटी परसेंट का गेन बुक किया था। तो इसी तरीके के ट्रेड्स आपको काफ़ी फेवरेबल हो सकते हैं, काफ़ी अच्छे, काफ़ी प्रॉफिटेबल हो सकते हैं। तो ये वॉलेटिलिटी कॉन्ट्रैक्शन पैटर्न जो भी पूरा बेसिक है वो मैंने आपको समझाया। In case still you have some doubt, नीचे कमेंट कीजिए, I will try कि मैं इसको और और ज़्यादा चार्ट्स पे सैंपल के तौर पर आपको समझाने की कोशिश करूंगा। धन में अगर आप अपना अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आप अकाउंट ओपन करते हो, अपनी क्लाइंट आईडी, अपनी डिटेल हमें मेल कर दीजिए। जैसे ही आप हमें मेल करते हो हम आपको अपने पैसिव इनकम क्लब कम्युनिटी में ऐड कर लेंगे। हम मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में नए ट्यूटोरियल के साथ में, नए टॉपिक के साथ। तब तक धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।